हेलो फ्रेंड्स, सुबह सुबह की गुड मॉर्निंग। और आज मैं जिस पौधे की कटिंग लगा रही हूँ वो मैं आप सबको दिखाऊँगी और किस तरीके से आप ये पौधे की कटिंग लगा सकते हैं एकदम आसानी से। तो फ्रेंड, मैं पिछले साल भी लगाई थी और इस बार भी मैं लगा रही हूँ क्योंकि बहुत आसानी से लग जाता है। तो फ्रेंड, सुबह सुबह मैं टहलने गई हूँ तो अपने क्लब में गई हूँ। तो फ्रेंड, ये क्लब में देखिए ये प्लांट लगा हुआ है। प्लांट देख के जान ही गए होंगे कौन सा पौधा है। तो फ्रेंड, ये है मेरा बेला का पौधा। ये गुलाब की तरह ही खिलता है, इसमें खुशबू कम होती है। बेले के भी कई तरह के प्लांट होते हैं। तो ये गर्मियों में बहुत ज़्यादा खिलते हैं। अगर आपने इसकी कटिंग नहीं लगाई है फ्रेंड तो अभी से लगा लीजिए। और इसका कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। तो आज मैं क्लब जब टहल रही थी तो मेरा मन हुआ कि आज इसमें से कुछ डंडियाँ ले लेते हैं और अपने गार्डन में लगा देते हैं, क्योंकि पिछली बार भी मैं लगाई थी यहीं से लेकर के और अच्छे से लग गई थी। लेकिन फ्रेंड, मैंने नीचे लगाया था, कोई उसको उखाड़ के ले गया, तो फूल जब आने लगा उसमें तो कोई उसको निकाल के ले गया, छोटा ही पौधा था। इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है अगर इस पौधे को आप लगा देते हैं बेला का तो। और फ्रेंड, इसमें मार्च से ही फ्लावरिंग शुरू हो जाती है, तो पूरा ये नवंबर दिसंबर तक इसमें फ्लावरिंग होती रहती है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। ये देखिए, मैं दो स्टिक आज इसकी निकालूंगी। थोड़ा सा हार्ड है फ्रेंड, मैं कटर नहीं ले गई थी, कटर ले जाना भूल गई थी। तो मेरा मन तो वैसे ही होता है, कहीं पे गए अगर पौधा अच्छा दिख गया तो मैं पहले उसकी दो डंडियाँ ले आती हूँ, उसी से मैं इसको ग्रो कर देती हूँ। अब बहुत सारे पौधे मैं इसी तरीके से लगाती हूँ। तो फ्रेंड, ये देखिए निकल गया, थोड़ा हार्ड भी हो गया है। और हार्ड होना इसलिए ज़रूरी है कि थोड़ा हार्ड होता है तो इसके जो ब्रांच बहुत अच्छे से निकलती है। एकदम सॉफ्ट सा नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट रहेगा तो ये पौधा लगेगा ही नहीं। तो थोड़ा ये पौधा हार्ड है और इसको मैंने लिया है तो कम से कम ये बारह बारह इंच की जो स्केल होती है फ्रेंड, उससे बड़ा साइज़ क्या है, मतलब बारह से क्या अट्ठारह इंच का ये मैंने स्टिक लिया है। और इसको घर में ले जा कर के भी कटिंग सेट करेंगे तो थोड़ा और छोटा हो जाएगा। तो मेन हमको बारह इंच का इसको लगाने के लिए चाहिए प्लांट पौधे को कलम करना है तो बारह इंच का अगर आप कलम करते हैं तभी ये पौधा बहुत अच्छे से लग, लगता है। तो फ्रेंड, मैं दो ठो आज इसका डंडी ले रही हूँ और मैं घर में कैसे जाकर ग्रोथ करती हूँ, उसको कैसे मैं लगाती हूँ ये भी मैं दिखाऊँगी। और मैंने और भी मैंने लगा रखा है प्लांट, इस वो भी दिखा दूँगी। तो फ्रेंड, ये देखिए मैं आ गई अपने छत पे अब। तो छत पे देखिए अब सुबह की धूप यहाँ दिख रही है फ्रेंड, वहाँ पे धूप नहीं दिख रही थी क्योंकि वहाँ तो नीचे था। तो फ्रेंड, ये छत पे देखिए सुबह सुबह की धूप आ गई है पूरे छत पे। और ये देखिए मैंने कुछ प्लांट लगा रखे हैं जिसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो गई है और इसमें घास भी बहुत सारे निकल आए हैं। तो फ्रेंड, घास अगर आपके पौधे में आ जाते हैं तो घास को आप हटाइएगा नहीं, क्योंकि घास अगर हटाते हैं तो जो आपने कलम लगाया है वो हिल जाता है, तो हिल जाएगा तो वो उसकी ग्रोथ रुक जाती है और हिलते ही इसकी जड़ें ख़राब होने लगती है। तो मैं बहुत संभाल के थोड़े बहुत घास मैं निकाल दे रही हूँ फ्रेंड, नहीं तो जो पौधे मैंने लगाए कलम जिसमें काफ़ी पत्तियाँ आ गई हैं और एकदम से लग भी गया है। तो फ्रेंड अभी इसको कोई ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करूँगी। जब भी मैं इसको निकाल के अलग करूँगी, जब ये पौधा को मुझे कहीं शिफ्ट करना होगा, लगाना होगा, तभी मैं इसको निकालूँगी और हिलाऊँगी। क्योंकि जो आप कलम लगाते हैं, अगर उसको हिला देते हैं तो उसकी ग्रोथ रुक जाती है और ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड देखिए कितना खूबसूरत सा ये चार पाँच तो मेरे जो हैं पौधे सब लग गए हैं। तो मैं इसका, ये तो अलमंडा का प्लांट है फ्रेंड, या ये गर्मियों में बहुत ज़्यादा ज़्यादा फ्लावरिंग करता है और गर्मियों में इसको शिफ्ट करूँगी। मतलब अभी मतलब फरवरी में ही शिफ्ट करूँगी, अभी नहीं मतलब बाद में शिफ्ट कर दूँगी। अभी फरवरी में ही इसको शिफ्ट करके दूसरे में लगाऊँगी ताकि ये पूरी मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है, अलमंडा प्लांट लगाते हैं। तो ये येलो कलर का, पीला कलर का अलमंडा है। तो फ्रेंड आज देखिए मैं जो लाई हूँ, ये वाला स्टिक है मेरा। बेला का प्लांट है, जिसको मैं कटिंग करने जा रही हूँ, कटिंग करके लाई हूँ और इसी को मैं आज लगाने जा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड मैं किस तरीके से इसको कटिंग करके कैसे लगाती हूँ, ये भी आप देख लीजिए। और फ्रेंड जो ये कलम लेते हैं ना तो इसको बारह इंच का मान करके चलिए कि बारह इंच से कम नहीं होना चाहिए लगाने के लिए। तो जो इसकी ब्रांच इधर उधर से निकली हुई है उसको तो हटा देना है, ये सब ब्रांच को मुझे हटा देना है ताकि जो इसकी मेन जड़ मतलब जो मेन स्टिक है उसमें से कोई ब्रांच ना रह जाए, नहीं तो इसकी नीचे से जड़ नहीं निकलेगा और ये पौधा सूख जाएगा। मैं जो ये मतलब स्टिक मैं लगा रही हूँ सूख जाएगा, तो इसकी ब्रांच की कुछ कटिंग मुझे कर देनी है। तो ये सब मैं हटा दूँगी, क्योंकि अगर आप इसको लगाने, लगाना है तो अगर प्रॉपर केयर करके नहीं लगाएँगे तो ये नहीं लगेगा। और इसको लगाने के लिए भी जो मैंने मिट्टी ली है वो हमारी नॉर्मल गोबर की खाद है, मतलब काऊ डंग है और गार्डन की ही सॉइल है, उसी में लगाऊँगी। और इधर देखिए तोड़ के लाई थी फ्रेंड, तो उसको मुझे फिनिशिंग करना है। और जड़ें ये जो पीछे स्टिक है, अगर इसको फिनिशिंग नहीं करेंगे तो अच्छे से नहीं लगेगा। तो फ्रेंड ये देखिए इसको भी मैं बराबर करके कटिंग कर लेती हूँ। कहीं से भी स्टिक लाती है तो उसको फिर सेट करना पड़ता है, नहीं तो वो पौधा लगता ही नहीं है और ख़राब हो जाता है। तो इसको तेज़ कटर से काटना है, जब भी काटेगा तेज़ कटर से काटेगा ताकि इसकी जड़ें जो है कट जाए आराम से और वो दब करके इसके जो रस होते हैं इसके अंदर का वो ना निकले, तो आपका पौधा बहुत अच्छे से लग जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड मैंने काट लिया है और ये गांठ के पास से काटा तो और अच्छा है, क्योंकि गांठ के पास से ब्रांच इसकी बहुत जल्दी निकल आती है। तो फ्रेंड मैं ये दो स्टिक दोनों को मैं तैयार कर लेती हूँ और दोनों ही मैं लगाऊंगी। और दोनों की कटिंग मेरी हो गई है। और फ्रेंड एक हाथ में मोबाइल है और एक हाथ में कटर है, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है मुझे। तो ये देखिए मैंने इसकी भी कटिंग कर ली है। अब इसको मैं अपने गमले में ही लगाऊंगी। अगर आपको लगाना है इसको तो एक जगह वैसी जगह लगेगी तो इसको ये हिले ना, क्योंकि हिलता है अगर तो पौधा ख़राब होता है। एक बार इसको सेट अगर कर दिए हैं तो जब तक उसकी न्यू ब्रांच नहीं निकल आती है उसको कोई भी हिलाने की ज़रूरत नहीं, तो इसकी ग्रोथ रुक जाएगी। केवल आपको पानी डाल देना है इसमें।
तो ये फ्रेंड मैं मिट्टी को थोड़ा सॉफ्ट कर ले रही हूँ और उसको मेन तो मैंने जो पिछला लगाया उसको भी मुझे ख़राब नहीं करना, हिलाना नहीं है। तो ये देखिए साइड में मैं इसको जगह बना रही हूँ और इसी जगह में इसको लगाऊँगी। और ये देखिए गार्डन की सॉइल काउ डंग है, नॉर्मल मिट्टी में ही मैं इसको ग्रो कर रही हूँ। हर पौधा मेरा अच्छे से लग जाता है। ये देखिए फ्रेंड पिछली बार पाँच छः कलम लगाई थी, कभी कभी एक आध ठो नहीं लगता तो एक ठो कलम मेरा नहीं लगा हुआ है, बाकी पाँच ठो लग गए हैं। आप कलम को फ्रेंड पानी में भिगा करके भी लगा सकते हैं, डायरेक्ट लगा सकते हैं। अगर डायरेक्ट लगाते हैं तो तुरंत आप मिट्टी में पानी डालिएगा जिससे लग जाएगा फ्रेंड। और इसको देखिए मिट्टी में इतना इतना मैं घुसाती हूँ, मतलब कि आपका दो अंगुल के आसपास मैं मिट्टी के अंदर इसको कर देती हूँ ताकि इस, ये आसानी से लग जाए। और फिर लगाने के बाद मिट्टियों को अच्छे से दबा देती हूँ, ये लग जाएगा। मैं इसको भी दिखाऊंगी फ्रेंड। देखिए अलमंडा का भी मेरा लग गया। तो मैं जो जो मेरे पौधे लगते जाते हैं वही वही मैं दिखाती जाऊंगी। तो ये मेरा दोनों लग गया, इसको भी मैं लगा दे रही हूँ। और ये फ्रेंड अगर आपने नहीं लगाया है तो ये फरवरी में ही लगा दीजिए इसको। अगर फरवरी में लगाते हैं ना, पूरा सितंबर तक इसमें फ्लावरिंग वाइट कलर की बहुत ही खूबसूरत सी होती है। तो आप इसको ज़रूर लगाइएगा, अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करिएगा। और ये देखने में काफ़ी खूबसूरत सा दिखता भी है। तो ये भी फ्रेंड मेरा देखिए लग गया। तो इस तरीके से मैं फ्रेंड मार्केट कम जा पाती हूँ, तो जहाँ भी देखती हूँ पौधे मुझे जहाँ दिखते हैं वहीं से मैं वहाँ से डंडियाँ ले आती हूँ, उसी से कलम करके मैं इन पौधों को लगा देती हूँ। और पौधा मेरा सच में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और फ्रेंड ये भी देखिए क्रोटोन का एक पौधा है और ये भी मैं क्लब से ही ले आई थी, तो आज मैं इसको भी लगा दे रही हूँ। ये तो नॉर्मली सबका ऐसा आसानी से लग जाता है और सभी लोग इसको लगा सकते हैं, क्योंकि ये दूध वाले पौधे जो होते हैं ना, इसमें ज़्यादा कुछ करना ही नहीं होता, ये बहुत आसानी से लग जाते हैं। और इसकी पत्तियाँ जो होती हैं रेड कलर की देखने में काफ़ी खूबसूरत सी दिखती हैं, तो मुझे इसकी पत्तियों की वजह से मेरा मन किया कि आज इसको भी लगा लेते हैं। तो फ्रेंड ये भी मैं क्लब से ही लेकर के आई थी और आज इसको भी मैं लगा दे रही हूँ। हर पौधे को एक जगह देने से मन खुश हो जाता है। तो मैं गार्डनिंग करती हूँ फ्रेंड, तो मैं गार्डन में कोई भी पौधा अगर मैं देखती हूँ जो मुझे पसंद होता है, मैं तुरंत उसका कलम करती हूँ और वो ला करके मैं तुरंत अपने गार्डन में शामिल कर देती हूँ और मेरे पौधे देखने में काफ़ी खूबसूरत से लगते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा।